आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपने लर्निंग लाइसेंस के लिए अप्लाई कर दिया है, वैसे मैंने एक वीडियो बनाया है कि लर्निंग लाइसेंस के लिए कैसे अप्लाई करते हैं। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक जो है इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से इजीली लर्निंग लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं और ऑनलाइन टेस्ट भी दे सकते हैं। फिलहाल कुछ लोगों ने अप्लाई किया है लेकिन उन्हें जो है पासवर्ड नहीं रिसीव हो रहा है, क्योंकि जब भी आप ऑनलाइन टेस्ट देंगे तो वहाँ पे पासवर्ड की ज़रूरत होती है। अगर पासवर्ड नहीं मिल रहा है तब आपको पासवर्ड कैसे मिलेगा, इसी के बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या करना है कि आपको परिवहन की वेबसाइट पे आना है, ठीक, गूगल खोलना है। शुरू से मैं आपको दिखाता हूँ। टाइप करना है Parivahan dot G O V dot in, ठीक, सर्च कराएंगे Parivahan dot G O V dot in और उसके बाद में सर्च करा देना है तो आपके सामने इस प्रकार से पेज खुल के आएगा। अब यहाँ पे ड्राइवर लर्नर लाइसेंस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं नेक्स्ट पेज आएगा आपको अपने स्टेट सेलेक्ट करने के लिए। तो यहाँ पे आपका जिस भी स्टेट से है आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है और जैसे आप सेलेक्ट करेंगे तो आपके स्टेट की जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की वेबसाइट है कुछ इस प्रकार से खुल के आ जाएगी। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि कुछ स्टेट में जो है जो लर्निंग लाइसेंस का पासवर्ड है तुरंत ही भेज दिया जा रहा है। जैसे आज आपने अप्लाई किया तो आज के ही डेट में आपको लर्निंग लाइसेंस का पासवर्ड भी मिल जाएगा और आज के ही डेट में आप जो है टेस्ट भी दे सकते हैं, यानी कि सेम डे सारा कुछ कर सकते हो, ठीक। तो इसके लिए क्या करना है, ठीक, यहाँ पे आने के बाद में जब भी आप अपने स्टेट की वेबसाइट पे आएंगे, यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले आपको एप्लीकेशन स्टेटस के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, कैप्चा कोड डालेंगे, सबमिट के ऊपर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद में आपके एप्लीकेशन फॉर्म का पूरा स्टेटस जो है आपके सामने कुछ इस प्रकार से खुल के आ जाएगा, जहां पर कि आपकी पूरी डिटेल और आपका फोटो वगैरह सारा कुछ देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है कि application submitted for contactless service, no need to visit RTO. तो इस तरह से अगर आप जो है जो मैं तरीका बताया हूँ लर्निंग लाइसेंस अप्लाई करने का, अगर आप उस तरीके से अप्लाई करते हो तो आपको आरटीओ जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे ही अपना लर्निंग लाइसेंस बना सकते हो, ठीक। यहाँ पे आएंगे, नीचे जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं सारा स्टेप्स जो है यहाँ पे फॉर्म फिलिंग और साथ ही अपलोड डॉक्यूमेंट और फोटो सिग्नेचर, फी पेमेंट, सारा कुछ जो है यहाँ पे हो रखा है, ठीक। पहले यहाँ पे एक ऑप्शन था स्क्रूटनी का, जिसके लिए यहाँ पे आपका स्क्रूटनी जब कंप्लीटेड दिखाता था, यहाँ पे लास्ट में जो है स्क्रूटनी दिखाता था कि स्क्रूटनी जब भी आप कंप्लीटेड होता था उसके बाद ही आपका लर्निंग लाइसेंस का टेस्ट जो है, यानी कि लर्निंग लाइसेंस का जो पासवर्ड है आपके मोबाइल नंबर पर भेजा जाता था। लेकिन अब क्या हो गया कि आपका स्क्रूटनी वगैरह यहाँ पे कोई ज़रूरत ही नहीं है, आधार कार्ड भी एग्जिम्प्टेड हो गया है। जैसे यहाँ पे एल एल स्लॉट जो है एग्जिम्प्टेड है, इस तरह से आधार कार्ड अब यहाँ पे आपको अपलोड नहीं करना होता है। अब आधार कार्ड जो है आपका अपने आप ही जो भी यानी कि डिटेल डालते हैं उसी हिसाब से जो है आपका सारा डेटा ले लेता है, आधार कार्ड यहाँ पे अपलोड नहीं करना होता है। तो उस केस में अब उसी दिन आप जो है अप्लाई करने के बाद में डायरेक्ट जो है लर्निंग लाइसेंस टेस्ट का पासवर्ड जो है पा सकते हो। लेकिन अप्लाई करिए, अप्लाई करने के बाद में आपको क्या करना है, जैसे आपने अप्लाई कर दिया, पूरा फॉर्म यानी कि कंप्लीट कर दिया, फीस पेमेंट वगैरह सारा कुछ करके कंप्लीट कर दिया। कंप्लीट करने के बाद में यहाँ पे एक दिया है road safety tutorial has been watched if you want to watch again, ठीक। तो यहाँ पे एक रोड सेफ्टी ट्यूटोरियल है, इनका एक वीडियो होता है जिसमें कि ये कुछ इंस्ट्रक्शन देते हैं रोड सेफ्टी संबंधित, तो आपको उसे देखना होगा। उसके लिए आपको क्लिक here के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डाल देना, अगर नहीं पड़ा है तो डालने के बाद जनरेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे तो वह जो है ओटीपी आपने जो भी मोबाइल नंबर डाला है उस मोबाइल नंबर पे जाएगा, उस ओटीपी को डाल के सबमिट करेंगे, जिसके बाद में एक वीडियो आपके सामने चलेगी। उस वीडियो को आपको पूरी तरीके से देखना है लगभग, और देखने के बाद में जब देख लेंगे तो नीचे जो है एक I confirm का ऑप्शन मिलेगा, चेकबॉक्स पे टिक मार्क लगाएंगे, सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे, जिसके बाद में आपको पासवर्ड मिलेगा, ठीक। तो इतना काम आपको पहले कर लेना है, तो मैंने पहले ऑलरेडी कर रखा है, देख सकते हैं यहाँ पे जनरेट ओटीपी के ऊपर हम क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पे दिखा रहा है कि you are not authorise to view this tutorial, already LL test may be taken, or tutorial may be viewed. तो यहाँ पे बता रहा है कि ट्यूटोरियल पहले से जो है देखा जा चुका है, अब जो है आप जो है एलएल टेस्ट दे सकते हो, इसके लिए आपको ट्यूटोरियल देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने ट्यूटोरियल को ऑलरेडी देख रखा है, ठीक। आप करेंगे इसके ऊपर क्लिक तो आपके मोबाइल पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी डालिए और सबमिट करिए, जिसके बाद में आपको उस ट्यूटोरियल को देखना होगा, ठीक। देखने के बाद में वैसे बाय डिफॉल्ट जो है क्या होता है, जैसे आप वीडियो देख के I confirm के ऊपर सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल फ़ोन पे ओ यानी कि मैसेज जो होता है, यानी कि पासवर्ड वाला मैसेज जिससे आप लर्निंग लाइसेंस का टेस्ट देते हैं, वो पासवर्ड जो है भेज दिया जाता है। अगर इन केस नहीं भेजा गया उसके बावजूद भी तो आपको क्या करना है, होम के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे ऑनलाइन एलएल टेस्ट का जो ऑप्शन इसके ऊपर क्लिक करिए। यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डाल देना है, लर्निंग लाइसेंस वाला एप्लीकेशन नंबर डालना है और एक कैप्चा कोड डालना है, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक। जैसे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ मांगेगा, तो यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ इसके ऊपर क्लिक करना है, इस कैलेंडर से जो है आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक। जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है यहाँ से जाइए और कैलेंडर से आपको सेलेक्ट कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करिए, पासवर्ड अगर मिल गया है तो आप पासवर्ड डालिए, जिसके बाद में नीचे जो है ऑथेंटिकेट के ऊपर क्लिक करके अपने फेस को वेरीफाई करिए और उसके बाद लर्निंग लाइसेंस का टेस्ट दे सकते हैं। लेकिन अगर अभी तक आपको जो है यानी कि पासवर्ड नहीं मिला है लर्निंग लाइसेंस टेस्ट का, तो यहाँ पे लिखा है, देख सकते हैं, लिखा है if you have not received LL test password please click here resend password button. तो उस केस में आपको इस वाले बटन पे क्लिक कर देना है, ठीक। यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डालिए, डेट ऑफ बर्थ डालिए, उसके बाद में यहाँ पे रिसेंड पासवर्ड के ऊपर क्लिक करिए, जिसके बाद में दोबारा से आपके मोबाइल नंबर पर जो है पासवर्ड भेज दिया जाएगा। अब उस पासवर्ड को यहाँ पे डालने के बाद में अपना लर्निंग लाइसेंस का जो टेस्ट है दे सकते हैं, कंप्लीट कर सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।